निर्भाय कानून में दरिंदों को सजा दिलवाने बाली सीमा कुसवाह जी वकील सीमा कुसवाह जी हमारे साथ है उनसे बात करेंगे बैटम कानून को दिखा जाए तो नियाय देर से मिलता है लेकिन मिलता जरूर है बिलकुल मिलता है लेकिन ऐसा भी है कि नहीं भी मिलता ये भी सच है क्योंकि बहुत सारे न्याय तो उनको भी मिलना है जो निर्दोस हमारी तिहार जेल जैसे बड़ी-बड़ी जेलों में बैठे हुए जिनको जिनकी कोई गलती नहीं थी निर्दोस फसा दिया गया आज तक उन्हें की कोई पेर भी करने वाला नहीं है सुन्भाई करने वाला नहीं है तो जिस्टिस के वह भी वहकदार है कि हां जो मेटर हाइलाइट हो गया हुए जिन्हों नियाय की चेस की पैरल्ली लगे रहे तो नियाय मिलता भी है दमत los केस की बात करें तो इसमें काफी लंबर टाइम लगा वकील जो अपोजिट साइट में खड़ेती हो उन्हों भी कई बार पेटिशन दायर की सुप्रीम कोड सुप्रीम कोड से भी मागर के राश्ट्रपती इतना समय क्यों जब केस इस परश्ट है कि ऐसा हुआ है एक और ब्यक्ति को अगर किसी ने अपराद भी किया है तो उसको अपनी बात रखने का पूरा अधिकार है डैथ पैनल्टी में सिस्टम ये है कि उहां पर प्रवीजन है मर्सी पिटीशन का था और ये कहा गया है कि अगर कोई ब्यक्ति ये रिवर्सेबल नहीं है कि एक ब्यक्ति क तो आपने फांसी की सजा दे दी और बाद में आपको पता चला कि वो तो निर्दोस था तो आप उसको कैसे कमपंसेट करोगे इसलिए उस ब्यक्ति को लाश्ट प्रीत तक सुना जाएगा सुप्रिम कोट का जिजमेंट है सित्रगन चौहान का उसमें ये प्रवीजन आया तो उसके अलाबा भी कोई ब्यक्ति अगर डिष्टिक कोट कभी कभी क्या होता है कि जजजज भी प्रॉपर तरीके से सुना जाए तो पिर उसके बाद सुप्रिम कोट है वहां पर भी कुछ चीजह ऐसी हो सकती है कि जो नहीं निकल करके कि आई कुछ गभाओं को डराय धंकाया को नहीं चीजें आगी फैक्ट तो वहां सुना जाएगा प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया उनको लगता है कि नहीं यह ब्यक्ति जो है सुधरने के पूरे गुंजायस हैं बहुत सारी चीजे तो उनका वो वॉलेंटरी है कि वो माफ भी क महिला एं एक बात मन में सवाल उड़ता है है कि जो कौनून-षळिभी सेक्ग कभी यह मानना है कि कभी भी हम जब गलत के खिलाप लड़ रहे तो हमें यहीं कहना चाहूंगे हमारी लडाई बहुत बढ़ी है हमारी लड़ाई मेलाँ की भागिदारी, उनकी सुरक्छा की उनकी सम्मान की लड़ाई है उनकी पॉलिटिकल एडमिनिस्टेटिव भागिदारी की लड़ाई है लेकिन हम इन छोटी चीजों में उलज करके कि चूक हमें कुछ कंपनसेशन मिल जाएगा तो हम किसी बेटे को जोटे केस में और खसा देंगे दो मुझे लगता है कि आप अपनी लड़ाई को ही कमजोर कर रही है। जुनोरी दिखा जाता है कि पैसे के लिए लोग कोड में केस जाते हैं, कोड में केस से ठुछे जब चलते हैं केस तो उनके भाद वापस ले लिया जाता है। अब हम इस पर एक बात आपको बताना चाहरे हैं, देखिए, एक मेरे पास case आया, example देके बता रही हूँ मैं, एक case आया, जिसमें एक लड़की की साधी की गई, चार साल पहले शादी हुई, उस लड़की के, वो लड़की M.A. कर रही थी, उसकी पढ़ाई उसके फादर ने अगर वो उसको दो साल टाइम देता, तो वो सरकारी नौकरी कर लेती, पढ़ाई छुटवा दी, उसके फादर ने जिस घर में शादी की फोर बीलर कार दी, और बहुत सारा पैसा दिया, वो पैसा बेटी के नाम नहीं किया, वहाँ पर क्या हुआ हुआ, हस्बेंड को ले करके अलग रहने को मजबूर है, माय के बाले कह रहे हैं, अपने पती को छोड़ करके मेरे यहां नहीं रहोगे, उसके पास कोई नौकरी नहीं है, पती घर में रखने को तयार नहीं है, सुस्राल बाले, एक सवाल है कि वो बेटी अप कहा जाएगे, जब वो बेटी अपने पती के खिलाब कि उसने मार पीट करके घर के से निकाला, मुकदमा करती है, 498 का जो मुकदमा करती है, कि क्रुवलिटी की, कोट जाती है कि मेरे बेटे को मेंटीनेंस दो, क्योंकि उसको तो आपने नौकरी करने दी, ना उसके पास प्रोपर्टी है, वो जाएगी उस बच्चे का लालन पालन कैसे करें तो वो कोर्ट से मांगती है maintenance और कहती है कि मेरे बच्चे को पढ़ाना है मुझे मैं कहां से खाने के लिए लाऊंगी मैं कहां पर रहूंगी तो मुझे आप 10,000 रुपई महीने दो तो पती कहता है या कोर्ट कहती है कि चलो आप 10 की जगे साथ ले लो अब 7,000 रुपई में वो बेटी एक रह रही है अलग फिर उस पर दबाव वो अपनी केस की पैर भी करने जा रही है जहां पर पैसे खर्च करने है बकील को पैसे देने वो लड़ पाएगी इस सिस्टम से यह बुराई तो उसके साथ गलत हुआ ना फिर क्या करते है कोर्ट कहती है आप कंप्रुमाइज कर लो वो कंप्रुमाइज करती है तो वो कहती है कि कम से कम हमें इतना पैसा दिला दिया जाए कि मेरे बच्चे का भविस सुरक्षित हो जाए और हमें भीक मांगने के लिए म मजबूत कि वो जा करके कहीं ठेला लगा करके जूस बेश सके अगर वो बहुत बड़ा काम नहीं कर सकती ना वो वेटी सामाजिक रूप से मजबूत क्योंकि अगर वो ठेला लगाएगी कुछ चोटे मोटे काम भी करेगी दस लोग उस पे ना छीटा कसी करने वाले निकल कैसे पैसे कमाएगी वो परिवार उसके साथ नहीं समाज उस पर अगर उसके पती ने छोड़ दिया तो लांचन लगाएगा ऐसी नहीं होती तो पती छोड़ देता है यह सामाज की रियलिटी की बात कर रहे हूं कानून छोड़िये वो मिस्यूज नहीं है वो उसके भविस नहीं मांगेगी सरकार उसकी जिम्मेदारी ले जिन बेटियों के साथ ऐसा हो रहा है उनको रहने को घर देगी उनको सरकारी नौकरी देगी उनके बच्चों की परवरिस करेगी भाई साब इस सिस्टम में इतनी खामिया है एक फीमेल के लिए अगर कोई बेटी आपके पूरस से जिस्ट डबल वह अलग बात है कि योगेस भाई साब जैसे लोग भी हैं जो अपनी पत्नी का पूरा सपोर्ट करते कल उनकी पत्नी मेरे साथ थी कमला भाभी जी वह बता रही दी कि मैं इनके बिना हमारे लिए संभाव नहीं था एम पी जो ऑनलाइन की बाति से बिल्कुल मेरा यह मानना है कि ट्रांस्पेरेंसी बहुत जरूरी है क्योंकि बैचारे क्लायंट को पता ही नहीं है कि ज boastाम ने क्या और मेरे बकिल क्या मूला और कोट में हो क्या गया तो कम से कम इस तरीके का अगर सिस्टम हो रहा है तो घर बैठे आप भी सुन सकते अगर आप मीडिया से तो आपको कोट जाने की जुरूरत नहीं है आप वहां देखी आप अपनी ऑपिनियन बना करके रिपोर्ट बना देंगे और दूसरी चीज टांस्पेरेंसी होगी कि कोट में हो क्या रहा है सब लोग देखेंगे तो यह बहुत जरूरी है कि अगर ओनलाइन हेरिंग हो गई है और वो यूट्यूब पे जो सुप्रिम कोट हाई गोट के चीज़े है और होना ही चाहिए कि आप महिलाओं को क्या संदेश लेना मैं महिलाओं को यह संदेश देना जाती हूँ आगे आने वाला भविस सापका है लड़ना जगरना सीखिए गलत के खिलाप लेकिन गलत खुद भी मत करिए चाहे वो कोई भी व्यक्ति हो उसके खिलाप चाहे आपका भाई हो पिता हो बेटा हो पती हो उसके खिलाप भी गल उलकर समा से आने वाली क्या नाम था अबंती भाई लो दीजे मैं जब उनके बारे में पढ़ती हूँ न तो मैं सौक्ड रह जाती हूँ एक उनके पती की जब डैथ हो गई उन्होंने किस तरीके से पूरा सिस्टम को चलाया तो यह इत्यास भरा पड़ा है हमारे देश में महलाओं से जब वो पावर में आई है तो बहुत अच्छा काम किया अब भी प्रजेंट में भी आपकी घर में भी आपकी बेटी पत्नी होगी आप एक बार देखिए एक्सपोजर दीजिए घर से बाहर निकालिए प्रूफ कर देंगी अपने आपको आगे बढ़िए एक ज निया जरूर मिलता है कैमरा में रबजल के साथ सत्यम शर्माद दखल्यूल भोपाल। आप देख रहे हैं दखल्यूल